इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pre E S O forty M G tablet के बारे में। आज हम जानेंगे कि कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं, कितनी लाभदायक होती है ये टैबलेट, इसके डोज किस प्रकार से लेने होते हैं और ये और ये जो टैबलेट है हमारे बॉडी के अंदर किस तरीके से काम करने वाली है। तो इस टैबलेट के बारे में pre E S O forty M G tablet के बारे में पूरी और सही जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। और आपको बता दें, हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, ना ही इसकी जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनी या ब्रांड से कोई प्रमोशन चार्ज या पैसा लिया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस टैबलेट में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर esomeprazole 40 mg होता है, इसके अंदर ये साल्ट पाया जाता है। बात कर लेते हैं बेनिफिट की कि कौन सी समस्या होने पर इसका यूज़ किया जाता है। तो गर्ड एक क्रॉनिक दीर्घकालिक समस्या है जो कभी-कभी होने की बजाय लगातार सीने में जलन की तरह होती है, या हार्ट बर्निंग की समस्या होती है, या पेट में बहुत ज़्यादा गैस हो जाती है, या पेट में अल्सर बन जाते हैं, या आपका खाना उल्टा वापस ऊपर नली में आने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके पेट के ऊपर की मांसपेशी बहुत अधिक आराम करती है और पेट की सामग्री को आपके एसोफेगस या मुंह में वापस आने देती है। ये टैबलेट प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। यह आपके पेट द्वारा बनाए जाने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है और हार्ट बर्न और एसिड रिफ्लक्स से जुड़े दर्द से राहत दिलाती है। इसके प्रभावी होने के लिए आपको इसे ठीक वैसे ही लेना है जैसे आपके डॉक्टर ने आपको बताया। लाइफ स्टाइल में कुछ आसान बदलाव जी ई आर डी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। उन भोजनों के बारे में सोचें जिनसे हार्ट बर्न होता है और उनको खाना बंद करें, उनसे बचने की कोशिश करें। थोड़ी थोड़ी मात्रा में, कम कम मात्रा में बार बार भोजन खाएं, एक साथ बहुत ज़्यादा भोजन ना खाएं। अगर आप ओवरवेट हैं तो वजन घटाने की कोशिश करें और आराम के तरीके खोजने की कोशिश करें। बिस्तर पर जाने के तीन चार घंटे के भीतर आप भोजन ना करें, मतलब बिस्तर पर सोने से तीन चार घंटे पहले आप भोजन ना भोजन कर लें। ऐसा ना करें कि आपने खाना खाया और आप तुरंत अपने बेड पर लेट जाएं या सो जाएं। अब बात कर लेते हैं इस दवा से होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में। तो इसको लेने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा सर में दर्द होने लगता है, मुंह में सूखापन होने लगता है, मिचली यानी उल्टी का मन होने लगता है, बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होने लगता है, पेट फूलने लग जाता है, बहुत ज़्यादा गैस बनने लग जाती है, या कब्ज़ की बहुत ज़्यादा शिकायत होने लगती है, डायरिया या दस्त हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो आप तुरंत समझ जाएँ जब भी आपको ये लक्षण दिखाई दे कि ये दवाई, ये गोली आपको सूट नहीं कर रही है। बात कर लेते हैं डोज़ की। तो डोज़ आपको ठीक उसी प्रकार से लेना है जैसे आपके डॉक्टर ने बताया। अपनी मर्जी से या ओवरडोज बिल्कुल भी ना लें, वरना इस टैबलेट का आपको फ़ायदे की जगह नुकसान भी हो सकता है। यही थी इस tablet pre E S O forty M G के बारे में पूरी और सही जानकारी। जानकारी यार आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कर दें ताकि और लोगों को भी इस टैबलेट के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हम आपको बताते हैं, हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं। आप भी चाहते हैं दवाइयों से जुड़ी पूरी और सही जानकारी फ्री में बिल्कुल हिंदी में पाना, तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ। Thank you so much.